आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI के क्षेत्र में चैट जीपीटी और गूगल के बार्ड ने जो काम और प्रोजेक्ट किए हैं, उससे मानवता स्तब्ध है। यह ऐप, वेब या सर्च इंजन की क्रांति है, लेकिन इसके साथ साथ बहुत बड़ा रोबोटिक उद्योग आकार ले रहा है। अभी सात साल पहले सन 2016 में एक इंसान जैसे दिखने वाले robot को एक्टिवेट करके पब्लिक में दर्शन हेतु लाया गया था। नाम है सोफिया बहन। वैसे रोबोट्स में पुरुष स्त्री का भेदभाव नहीं होता, आखिर वो एक मशीन है, पर सम्मान सबका होना चाहिए। तो ये सोफिया जी अमेरिकी रोबोटिक्स जीनियस डेविड हैंसेन द्वारा बनाई गई नवीनतम महिला robot है। सोफिया जी में इंसानी दिमाग जैसी चिप फिट की गई है, जो 60 प्रकार के इशारों को और हावभाव को दिखा सकती हैं। पूछे गए सवालों का अपने तरीके से विश्लेषण करने में पूर्ण तरह से सक्षम है। सोफिया नाम के लाक्षणिक और चतुर robot के विस्फोट के बाद अब विकसित देशों ने गुप्त रूप से robot का उत्पादन करना शुरू कर दिया होगा। ये सोफिया की कुछ झलक है। पिछले कुछ सालों से सोफिया robot सेलिब्रिटी बन गए हैं। संयुक्त राष्ट्र से लेकर विश्व प्रसिद्ध टॉक शो में सोफिया को इंटरव्यू देने के लिए आमंत्रित किया जाता है और सोफिया जी कुछ इस तरह जवाब देते हैं कि मेजबान और दर्शकों को चकित कर देते हैं और उनका दिल जीत लेते हैं। उनका सेंस ऑफ ह्यूमर भी काफ़ी मजबूत है। दोस्तों, एक बात तो आश्चर्यजनक है कि सोफिया नाम की यह महिला robot को सऊदी अरब में नागरिकता प्रदान की गई है। एक सामान्य नागरिक की तरह उनको हक और अधिकार मिलेंगे। हो सकता है उनका गवर्नमेंट आइडेंटिटी कार्ड भी होगा। ये सोफिया robot दुनिया की पहली robot नागरिक बन गई है। आइए सोफिया बनाने वाली कंपनी की वेबसाइट पर जाते हैं। ओहो, यहाँ तो रोबोट्स की पूरी फैमिली है। सोफिया जी के साथ लिटिल सोफिया, हैन, बीना, फिलिप और प्रोफेसर आइंस्टाइन जैसे अलग अलग बारह तरह के रोबोट्स हैं। वे दिन दूर नहीं जब उन्नत क्षमताओं वाले ऐसे रोबोटों को दुनिया के विभिन्न देशों द्वारा अपने काम और असाधारण बुद्धि का प्रयोग करने के लिए, उपयोग करने के लिए नागरिकता प्रदान की जाएगी। तो इस तरह दुनिया के विभिन्न देशों के बीच ऐसे रोबोट्स हासिल करने की दौड़ शुरू हो गई है। पर यह तो समय ही बताएगा कि इस तरह की खोज पर मानव जगत खुश होगा या हैरान, क्योंकि सोफिया अपने भविष्य के इरादों का जवाब देती है। सोफिया को भी पता है कि दुनिया में धन का वितरण असमान है और वो भी कहती हैं कि AI को गले लगाओ। अब दोस्तों, आप सोच सकते हैं कि ऐसे रोबोट्स के जरिए कोई इंसान pi में अकाउंट बना लेता है तो क्या होगा। इसलिए pi network प्रोजेक्ट का सबसे महत्वपूर्ण फीचर उसका केवाईसी सिस्टम ही है, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो है ही, परंतु मनुष्य की निर्णायक शक्ति भी है, यानी कि हमारा डिसीजन पावर भी है। इस केवाईसी सिस्टम से ही तो pi में सभी जिंदा इंसान जुड़ेंगे। अगर कोई robot, चैटबॉट या स्पैम प्रोग्राम आया तो उसे बाहर निकालना पड़ेगा और इसलिए वैलिडेटर्स का काम भी कम महत्वपूर्ण नहीं है। अब कुछ चीज़ दिखाता हूँ। ये देखिए, ये metamitra की छवि है जो AI से बनाई है और ऐसे ही दूसरे AI से इसकी मूवमेंट करवाई है और आपका स्वागत करना भी सिखाया है। सुनिए, metamitra चैनल में आपका स्वागत है।
metamitra चैनल में आपका स्वागत है। metamitra चैनल में सुस्वागतम। Welcome to YouTube channel Metamitra.
मज़ा आया? ये दूसरा अवतार भी देखिए।
Metamitra channel me aapka swagat hai. Metamitra channel me susvagatam. Welcome to Metamitra YouTube channel.
Metamitra channel में सुस्वागतम।
Welcome to YouTube channel Metamitra. हमारी आवाज़ पिछले वीडियो में ये थी जो हमारी ओरिजिनल आवाज़ है। पिछले कुछ दिनों से क्रिप्टो के ब्रह्मांड में, पाई लोक में एक अलग घटना घटी। सबका चहीता पाई ब्राउज़र कुछ नाराज़ सा दिखा। AI से बनी वॉइस बदलने वाली ऐप कैसे ये आवाज़ को बदल देती हैं, ये ध्यान से सुने।
पाई ब्राउजर पिछले कुछ दिनों से क्रिप्टो के ब्रह्मांड में पाई लोक में एक अलग घटना घटी। सबका चाहिए पाई ब्राउजर कुछ नाराज सा दिखा। कुछ लोगों के मोबाइल की खिड़की में से वो दिखता था।
वीडियो क्रिएटर अपने लैपटॉप में इसको डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। तो ये थी AI और robot की जानकारी। आइए अब पाई की सोशल मीडिया की पोस्ट की बात करते हैं। ये एक पोस्ट दिखी जिसमें पाई की कोर टीम से डॉक्टर निकोलस जी ने डेवलपर चैट रूम में कहा है, ऐसा दिखता है। तो पाई के डेवलपर चैट रूम में जाने पर इसके साथ कुछ और भी जानकारी मिली। उन्होंने पूछा है, मेरी केवाईसी एक साल से पेंडिंग है, न तो पास हुई है और न ही फेल। तो इसका रिजल्ट पाने हेतु हमने पाई की सपोर्ट टीम में कंप्लेन भी डाली है। तो इस पर डॉक्टर निकोलस जी ने जवाब दिया है कि धीरज रखने के लिए शुक्रिया, ओपन मेननेट आने से पहले हम इसका सॉल्यूशन लाना चाहेंगे। इस बात से दो चीज़ का पता लगता है। एक तो जिस किसी की भी केवाईसी का कोई रिजल्ट नहीं है, उनका रिजल्ट ओपन मेननेट से पहले आ सकता है। और दूसरी बात कि ओपन मेननेट आएगा ज़रूर, परंतु उससे पहले सबकी केवाईसी हो जाएगी, ऐसा सोच सकते हैं। ये चैट रूम में किसी ने कहा था कि ओरिजिनल पाई की जगह डुप्लीकेट फिशिंग साइट भी है, तो इस पर जवाब मिला है कि ऐसी डुप्लीकेट साइट की लिंक को आप पाई की सपोर्ट टीम के ईमेल एड्रेस पर भेज सकते हैं ताकि आगे की कार्यवाही की जाए। फिलिपाइन से किसी पायोनियर ने पूछा है कि फिलिपाइन में कई लोगों के पाई कॉइन वॉलेट में से चोरी हो गए। दोस्तों, metamitra चैनल पर भी ऐसे एक दो कमेंट आए थे कि पाई वॉलेट में से गायब हो गए। तो इस पर डॉक्टर निकोलस जी ने जवाब दिया है कि हमें डिटेल शेयर करें कि पाई कैसे अपने आप वॉलेट में से गुम हो गए, जबकि सिस्टम ऐसे बनाई है कि पासफ्रेज के अलावा वॉलेट में लॉगिन ही नहीं होता। तो ऑफिशियल पाई वॉलेट की बजाय किसी भी वेबसाइट पर या फर्जी वॉलेट में अगर पासफ्रेज एंटर किए हैं तो उस पासफ्रेज से कोई और आपका वॉलेट खोल सकता है और पाई की चोरी कर सकता है। दोस्तों, इसीलिए ध्यान रखना जरूरी है कि अपने पासफ्रेज ही खजाने की चाबी है, इसे संभाल कर रखें। अब जो लोग नोड चला रहे हैं उनको पाई की स्क्रीन पर ऐसा सर्कल घूमता हुआ दिखाई दे रहा है, नीचे प्लीज़ वेट लिखा है। तो इस पर डेवलपर चैट रूम में मॉडरेटर ने कहा है कि ये सिर्फ टेम्पररी इश्यू है जो डोकर या नया इंस्टॉलेशन का अपडेट के बाद दिखाई दे रहा है। ऊपर ऊपर स्क्रीन पर तो ये सर्कल घूम रहा है, परंतु बैकग्राउंड में पाई का नोड चालू है और आपको दूसरे दिन यानी नेक्स्ट माइनिंग साइकिल में नोड के रिवॉर्ड्स मिलेंगे। पाई की कोर टीम अभी दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ पर काम कर रही है, इसको भी बाद में सॉल्व किया जाएगा। मित्रों, अभी जो थोड़े दिन पहले pi network ऐप और ब्राउज़र डाउन था, उसकी वजह मॉडरेटर जी ने बताई है। कहा है hackathon की वजह से प्लेटफॉर्म की उपयोगिता बढ़ने के कारण कुछ कैपेसिटी बढ़ाने की आवश्यकता लगी थी और ये शायद सही हो सकता है क्योंकि पिछले तीन चार साल में ऐसा डाउन वाला इश्यू दो तीन दिन के लंबे समय तक नहीं चला था। जो लोग चार साल से माइनिंग कर रहे हैं उनको पता ही होगा। चलिए अब सोशल मीडिया की कुछ पोस्ट देखते हैं। सोशल मीडिया में ये वीडियो चाइना के हांगकांग का है। यहाँ पाई से पेमेंट करके चाय नाश्ता कर सकते हैं। यहाँ बैनर पर उनके रेट भी पाई में लिखे हुए दिखते हैं। ये एक और पोस्ट है जिसमें वियतनाम में पाई कॉफ़ी बार ओपन हुआ है। ये इसका मेनू है और ये पेमेंट स्लिप पर इसी महीने की तारीख है।
इसके बैकग्राउंड में पाई का लोगो दिखता है और पेमेंट पाई में किया है ऐसा लिखा है। चाइना से भी एक वीडियो दिखा है। इस पोस्ट में लिखा है, चाइना में कोविड अब खत्म हो गया है, pi network के उत्साही पायोनियर की ऑफलाइन मीटिंग फिर से शुरू हो गई है। देखा, चाइना वाले फिर से शुरू हो गए और हम अभी आराम से सो रहे हैं। इंडोनेशिया में एक ऑफलाइन इवेंट हुई थी जिसमें एक पाई की तीन लाख डॉलर वाली कीमत पर बार्टर सिस्टम से सामान बेचने रखे थे। यह उसका वीडियो है। दोस्तों, एक पाई की ये तीन लाख वाली कीमत पर ट्विटर पर एक पोस्ट दिखी थी जिसमें समझाया था कि फ़र्ज़ करो एक पाई की तीन लाख डॉलर कीमत होने पर सौ बिलियन पाई की कुल इतनी कीमत होती है और साथ में एक अनुमान से अभी समझो कि दुनिया भर में कुल मिलाकर इतने डॉलर होते हैं। अगर टोटल पाई की कीमत को इनसे डिवाइड किया जाए तो इस पाई की वजह से विश्व का धन 125 गुना बढ़ जाएगा, यानी वैल्यू उतनी बढ़ जाएगी। तो इसी वजह से पाई लंबे समय तक टिकाऊ और पर्याप्त करेंसी होगी। परंतु ये उन्होंने एक अनुमान लगाया है, हालांकि समय ही दिखाएगा कि पाई की कितनी वैल्यू होगी। लास्ट में कुछ कमेंट देखते हैं जो metamitra के दर्शकों ने बड़े प्यार से प्रस्तुत किए हैं। रोहित जी ने लिखा है, रिश्ता भाई भाई का परंतु हिसाब तो पाई पाई का, बराबर छे भाई। हरविंद सिंह ने जोर से कहा है, पाई देवता की जय हो। उत्तराखंड से सैंडी जी ने लिखा है, पाई फूल की तरह खिल रहा है, सभी को खुशी देगा। सही बात है। मनीष जी ने पाई देव की महिमा गाते हुए लिखा है, दुर्घटना से देर भली, देर आए दुरुस्त आए। भाई वाह। ये कमेंट में लिखा है, हम नेपाल से बोल रहे हैं, pi network नेपाल में अलाउड होगा कि नहीं? तो भाई आप किसी भी देश में रहते हो, आपके वॉलेट में अगर पाई है तो आप दूसरे देश में जाकर बेच सकेंगे। और हाँ, मिनट ओपन हो जाने के बाद तो लेने वाले हजारों लोग तैयार हो जाएंगे। क्या कहना है पायोनियर मित्रों? कुछ नटखट पायोनियर्स हैं जो कई बार हमारे यूट्यूब चैनल पर पाई के बारे में निराशाजनक कमेंट करते हैं कि ये पाई का कुछ नहीं होगा, ये पाई नहीं चलेगा, परंतु पाई अपनी ऐप से निकालते नहीं है। दर्शक मित्रों, अंत में उतना ही कहना है कि ये पाई प्रोजेक्ट नहीं चला तो हमको यानी इंडिया को उतना नुकसान नहीं होगा जितना इस पाई के सफल होने से होगा। नहीं समझे? अरे भाई, अगर ये चला तो हमारे पास उतने पाई नहीं है जितने दूसरे देशों में यानी चाइना, वियतनाम और कोरिया में है, और हो सकता है इसी पाई की वजह से उनका पलड़ा भारी हो जाए। पाई चला तो हमको उनकी मुंह मांगी कीमत पर खरीदना पड़ेगा, भविष्य के सौदे करने पड़े, यानी इंटरनेशनल ट्रेड। अब कुछ समझे? तो ये सोचने की बजाय कि पाई चलेगा या नहीं, अभी से तैयारी करना बहुत ज़रूरी लगता है। केवाईसी भले openmainnet के बाद करना, परंतु अभी बारात निकल चुकी है भैया, इसलिए बाकी सब चिंता बाद में, पहले पाई हाथ में। पाई कहता है, मत बनाना अभी से कोई राय मेरे बारे में जानी, बदलेगा वक्त हमारा और बदलेगी राय भी तुम्हारी। तो राय बदलने के लिए नया नया सीखते रहें और प्रसन्न रहें, metamitra से जुड़े रहें। मेरा मित्र metamitra. जय हिंद, जय भारत।